हेलो बच्चों, आज मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट Word problems डिस्कस करने जा रहा हूँ। ये Trigonometry एप्लीकेशंस चैप्टर से है और 23 के board exams में आ चुकी है Series 1 Set 2 में। मैं इस क्वेश्चन को step-by-step सॉल्व करूँगा और आपको मेथड भी सिखाऊँगा कि इस टाइप के क्वेश्चंस को किस तरह से डायग्राम बनाते हैं और किस तरह से इसको सॉल्व करते हैं।
अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इस सॉल्यूशन के एंड में मैं आपको चार ऐसे important questions दूंगा जो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। आप उनको कायदे से समझ लेना, इस वीडियो को स्किप मत करना, एक एक स्टेप समझ लेना और उन चारों क्वेश्चंस को भी ध्यान से देख लेना। मैं वो क्वेश्चंस भी दूंगा और उन क्वेश्चन के साथ में उनको लिखने का तरीका भी दूंगा और उनका क्या सही सॉल्यूशन है वो भी आपको उसकी लिंक भी दूंगा। आगे बढ़ने के पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस टाइप के important questions के सॉल्यूशंस रेगुलरली मिलते रहें। आइए सॉल्व करते हैं। Students, please comment on this video and subscribe our channel. Do like and share this video to your friends so that they can also benefit from it.
तो क्वेश्चन है, a ladder set against the wall at an angle of 45 degree to the ground. तो एक wall है, उसके against एक ladder यानी सीढ़ी रखी हुई है और वो ज़मीन से 45 डिग्री का angle बना रही है। If the foot of the ladder is pulled away from the wall through a distance of 4 metre, यानी जो सीढ़ी का नीचे वाला पोर्शन होता है, foot होता है, उसको अगर हम 4 मीटर खिसका दें दीवार से दूर, तो its top slides a distance of 3 metre down the wall making an angle of 30 degree with the ground. तो ऊपर का जो टॉप है वो नीचे आ जाता है 3 मीटर और अब वो ज़मीन से 30 डिग्री का angle बनाता है। जो पहले 45 बना रहा था अब वो 30 डिग्री बनाता है। हमें क्या निकालना है? Find the final height of the top of the ladder from the ground and length of the ladder. तो हमें दो चीज़ निकालनी है, एक तो जो खिसकने के बाद जो सीढ़ी है उसका जो टॉप है वो दीवार से कितनी ऊंचाई पे है, ज़मीन से दीवार के ऊपर कितनी ऊंचाई पे है, और ladder यानी सीढ़ी की लंबाई कितनी है। ये दो चीज़ें हमें इसमें निकालनी है।
मैं आपको सजेस्ट करूंगा इस वीडियो को यहाँ पर पॉज करें, इस क्वेश्चन को पेपर पेन लेके सॉल्व करिए और फिर वीडियो को कंटिन्यू करके आप सॉल्यूशन चेक कीजिए कि आपका और मेरा सॉल्यूशन सेम आया या नहीं, और मेथड भी चेक कीजिए। आइए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन।
तो देखिए कैसे करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को। तो इसको करने का एक बहुत सिंपल तरीका मैं आपको सिखाता हूँ कि सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया जाए उसको सॉल्व करने के लिए उसका एक डायग्राम बना लो, बहुत साफ सुंदर सा, फ्लैगिंग करके प्रॉपरली, ताकि आपको देख करके सॉल्व करने में कोई कंफ्यूजन ना हो, कोई गलती ना हो। उसके बाद रिलेशंस बनाना शुरू करो जो अननोन्स हैं आपके पास, जो भी आप वेरिएबल्स मानोगे उनके बीच में एक रिलेशन निकलेगा, उनको सॉल्व करते जाओ और सॉल्व करके आपको जो वैल्यूज़ निकालनी है वो निकल आएंगी। यही इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सक्सेस मंत्रा है। और आपको अगर आपने इस प्रोसेस को सही से अडॉप्ट कर लिया तो ये क्वेश्चन तो क्या, आप कोई भी क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर पाओगे, जो भी कोई Trigonometry एप्लीकेशन का कोई क्वेश्चन आएगा तो। आइए सॉल्व करना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले लाइन बाय लाइन समझते हैं कि क्या कह रहा है और डायग्राम बनाना शुरू करते हैं। A ladder set against a wall at an angle 45 degree to the ground, ठीक है। तो हमें दिया एक सीढ़ी है जो दीवार से 45 डिग्री के angle पर जमीन के साथ बनाते हुए रखी हुई है। तो हमें दिया हुआ एक सीढ़ी है, तो हमने ये सीढ़ी ले ली ए बी, और ये हो गई हमारी ज़मीन। ज़मीन से 45 डिग्री के angle बनाती हुई ये सीढ़ी है, जो सीढ़ी की लंबाई हो गई हमारी बी सी, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन क्या कहता है, if the foot of the ladder is pulled away from the wall through a distance of 4 metre. अब इस सीढ़ी का foot कौन सा है, सी। तो सी को हमने जब पीछे खींचेंगे तो उसका जो टॉप है वो नीचे आ जाएगा, क्योंकि सीढ़ी की लंबाई तो फिक्स्ड है। तो जब आप उस लाइन को या उस ladder को नीचे खींचोगे पीछे की तरफ को, तो ऊपर का जो हिस्सा है वो नीचे आएगा। तो ये कितना खींचा गया पीछे, इसकी लंबाई हमें दी है 4 मीटर। तो जो ई सी लंबाई है वो 4 मीटर हो गई। कॉन्सिक्वेंटली क्या होता है, its top slides a distance of 3 metre down the wall. तो अब टॉप जो बी पे था अब वो नीचे खिसक के आ गया डी पे, और कितना खिसका, 3 मीटर्स, ठीक है। तो ये यहाँ तक हमारा पूरा हुआ। Okay, making an angle of 30 degree with the ground. तो जो अब खिसकने के बाद जो सीढ़ी है, यानी डी ई जो सीढ़ी है, ये ground के साथ 30 डिग्री का angle बना रही है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, final height of the ladder top. अब जो बी था पॉइंट, अब वो आ गया डी पे, तो डी की हाइट कितनी हुई वो हमें निकालनी है। अगर हम मान लें कि एच हाइट है, डी ए अगर एच है, तो ये हमें निकालना है कि कितनी इसकी वैल्यू होगी। दूसरा हम मान लेते हैं कि जो ladder की लेंथ है, यानी सीढ़ी की जो लंबाई है वो एल है, इसलिए हमारी जो बी सी होगी वो भी एल हो जाएगी और डी ई होगी वो भी एल हो जाएगी, क्योंकि दोनों ही हमारी सीढ़ियां हैं, दोनों ही एक ही चीज़ है, बस खिसकने के बाद बी सी जो है वो डी ई शेप में आ गई है। अब चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले लेते हैं हम ट्रायंगल ए बी सी में, कौन सा ट्रायंगल है, ये वाला ए बी सी, ठीक है। इसमें 45 डिग्री का angle बन रहा है, तो इसमें हम लेते हैं साइन 45। साइन 45 में क्या दिखेगा, साइन की वैल्यू क्या होती है, साइन थीटा की वैल्यू हाइट अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो यहाँ पर हाइट क्या है ए बी और हाइपोटेन्यूज क्या है बी सी। तो साइन 45 की वैल्यू क्या हो जाएगी A B upon B C, और साइन 45 की वैल्यू क्या होती है one by root two. A B क्या है यहाँ पे एच जो कि ए डी है, और डी बी क्या है 3, तो ए बी कितना हो गया एच प्लस थ्री, और बी सी क्या है बेटा, बी सी है एल, तो one by root two is equal to H plus three upon L. इसको हमने सॉल्व कर लिया एल के लिए, तो L is equal to H plus three into root two, ठीक है। ये हमारी एक इक्वेशन बन गई, इसको हम फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते तो इसको हम यहीं पे पार्क कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक चीज नोटिस करना कि मैंने L is equal to H plus three into root two लिखा है, एच इज इक्वल टू और एल के टर्म्स में सॉल्व नहीं किया।
ठीक है, क्यों नहीं किया कमेंट में आप मुझे बताना, मैं नेक्स्ट सेक्शन में आपको इसका आंसर करता हूँ। अब हम लेते हैं ट्रायंगल ए डी ई में, कौन सा ट्रायंगल है, ये वाला। इस ए डी ई में 30 डिग्री का angle बन रहा है, तो साइन 30 क्या हो जाएगा, ए डी हाइट है जो डिवाइड बाई डी ई जो हाइपोटेन्यूज है। वैल्यू पुटअप कर दीजिए, साइन 30 की वैल्यू क्या होती है one by two, A D की वैल्यू एच और डी ई की वैल्यू एल। ठीक है, तो one by two is equal to H upon L. यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, अगर आपको ये वैल्यूज याद करने में कोई दिक्कत होती है कि साइन 30 क्या है, साइन 45 क्या है, या कोई भी और वैल्यू टेन कॉट की वैल्यूज 30, 45, 60, 90 के लिए, तो मैंने एक इसके ऊपर एक पहले वीडियो दिया था, उसकी लिंक मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है और शॉर्टकट तरीका सीखना हो उसको याद करने का, तो उस वीडियो को आप क्लिक कर लेना और उसमें आपको सारा मेथड एक स्टोरी के फॉर्मेट में मिल जाएगा, तो आपको कभी भी भूलेगा नहीं और काफ़ी शॉर्टकट टेक्निक भी आपको याद हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ से क्या निकला, L is equal to क्या हो गया, टू एच, इसको भी हमने पार कर दिया एज ए सेकंड इक्वेशन। ठीक है, अब देखो बच्चों, अब हमारे पास दोनों ट्रायंगल सॉल्व हो गए, हमारे पास दो इक्वेशन आ गई, L is equal to हो गया h plus three root two और L is equal to हो गया टू एच। इन दोनों को हम इक्वेट कर देते हैं तो क्या बन जाएगा, h plus three root two is equal to two h. अब हम ब्रैकेट को ओपन कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, h into root two plus three root two is equal to two h. जो एच एच के वेरिएबल है वो एक तरफ ले आते हैं हम, तो हो जाएगा two h minus h root two is equal to three root two. ठीक है, एच को कॉमन लेके हमने एच के लिए सॉल्व कर लिया तो क्या हो गया, h is equal to three root two upon two minus root two. ठीक है, फर्दर हमने रूट टू को अगर हम कॉमन लेना है डिनोमिनेटर से, तो ऊपर नॉमिनेटर में भी रूट टू है वो कैंसिल आउट हो जाता है, तो h is equal to three upon root two minus one बच गया। इसको हमने इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दिया और डिवाइड कर दिया, तो रूट टू माइनस वन का कॉन्जुगेट क्या होगा, रूट टू प्लस वन और रूट टू प्लस वन, तो उससे हमने मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दिया, तो वैल्यू तो सेम रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऊपर हो जाएगा three into root two plus one और नीचे क्या हो जाएगा, रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का square which is equal to two minus one, और टू माइनस वन की वैल्यू क्या होगी वन, तो ऊपर क्या बच गया three into root two plus one. और अब यहाँ पे रूट टू की वैल्यू पुटअप कर देते हैं, तो रूट टू की वैल्यू क्या होती है वन पॉइंट फोर वन, तो one point four one plus one क्या हो गया two point four one, and two point four one two three क्या हो गया सेवन पॉइंट टू थ्री मीटर। तो ये हो गई हमारी ladder की height which is h is equal to seven point two three metre. ये एच क्या है बेटा, ये है ladder के टॉप का फाइनल हाइट। ठीक है, तो ए डी जो एच था उसकी वैल्यू हमारी निकल आई। अब हमें क्या निकालना है, लेंथ ऑफ द ladder. तो वापस आ जाइए अपनी इक्वेशन में, हमारे पास इक्वेशन क्या थी, L is equal to two H. H हमारा निकल चुका है, क्या था three into root two plus one, हमने उसको पुटअप किया और ये हो गया six into root two plus one, root two की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन, उसको पुटअप किया, one point four one plus one हो गया two point four one into six हो गया फोर्टीन पॉइंट फोर सिक्स। ठीक है, ये हमारी लंबाई आ गई ladder की। इसको एक और तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, हमारी एच की वैल्यू निकल आई थी सेवन पॉइंट टू थ्री, हम सीधे सीधे अगर ऊपर मल्टीप्लाई कर दें टू से तो वो भी निकल आएगा फोर्टीन पॉइंट फोर सिक्स मीटर। कोई भी मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो। कभी-कभी क्या होता है कि जैसे हमने यहाँ पर तो कैलकुलेशन में कोई कटिंग नहीं हुई थी या डिवीजन नहीं हुआ था तो वैल्यू सेम रही, और किसी भी मेथड से आप कर रहे हो। लेकिन अगर कभी अप्रॉक्सीमेशन लेकर के वैल्यू कम हो चुकी होंगी, ट्रंकेट हो चुकी होंगी, तो आपको वहाँ पर फुल वैल्यू रखनी चाहिए, जैसे three into root two plus one, और फिर बाद में उसको आप वैल्यू को पुटअप करेंगे रूट टू की वैल्यू को, तो आपका एग्जैक्ट आंसर आएगा। लेकिन चूंकि यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं हुई थी फर्दर, तो हमारे पास सेम वैल्यू अवेलेबल थी और हमारा सेम आंसर आ गया।
तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ। अब टाइम है उन चार important questions का जो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि इस सॉल्यूशन के एंड पे मैं आपको दूंगा। तो आइए उन क्वेश्चन पे चलने के पहले इस क्वेश्चन की समरी कर लेते हैं।
तो हमने क्या निकाला कि फाइनल हाइट जो होगी ladder के टॉप की वो होगी 7.23 मीटर, और ladder की लंबाई यानी सीढ़ी की लंबाई कितनी होगी 14.46 मीटर।
इति समाधानम। इस क्वेश्चन को एग्जाम में स्टेप बाय स्टेप लिखने के लिए ये क्यूआर कोड है, इसको आप स्कैन कर लीजिए, आपको पूरा डिटेल्ड सॉल्यूशन मिल जाएगा कि एग्जाम में स्टेप बाय स्टेप इसको कैसे लिखेंगे ताकि आपको फुल मार्क्स मिल सकें। और अगर इस टॉपिक पर आपको मास्टरी करनी है तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिए, आपको बहुत सारे casestudies इस टॉपिक के ऊपर और important questions आपको मिल जाएंगे, ताकि आप एक एक करके सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेना और आपको अच्छे से पकड़ आ जाएगी इस टॉपिक के ऊपर।
आइए अब टाइम है important questions का, तो पहला क्वेश्चन ले लेते हैं और यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चंस दिखा रहा हूँ, ठीक है, और इसके साथ में ही ये सारे क्वेश्चन के पार्ट्स इसमें आपको पूछे जाएंगे। ये स्कैन कर लीजिए तो आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मिल जाएगा इसका, और अगर वीडियो सॉल्यूशन देखना हो तो इसका मैंने क्यूआर कोड भी यहाँ पे दे दिया है। ये हुआ हमारा पहला important question. Second important question है ये वाला, one observer estimates the angle of elevation. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 23 के एग्जाम में आया हुआ है। ये इसका step by step process method है और ये इसका वीडियो सॉल्यूशन का क्यूआर कोड यहाँ पे दिया है, इसको भी आप चेक करना और इस क्वेश्चन को पहले सॉल्व करके देखना, नहीं हो या होने के बाद आप अपना प्रोसेस चेक करना ताकि आपको सही तरीका भी आ जाए और सही सॉल्यूशन करना भी आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ, ये हॉट एयर बलून का क्वेश्चन 24 के सैंपल पेपर में आया था casestudy 3 में। ये क्वेश्चन है और इसमें इसके बेसिस पर मल्टीपल क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। जैसे मैंने पहले कहा, इस क्वेश्चन को पहले अपने आप सॉल्व करना और फिर उसका सही तरीका देखने के लिए इस वीडियो सॉल्यूशन को चेक करना और एग्जाम में कैसे लिखना है स्टेप बाय स्टेप, उसके लिए इस क्यूआर कोड को भी स्कैन करके चेक करना सही मेथड क्या है इसका। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ 24 की सीरीज से 1 से, ये लास्ट ईयर के बोर्ड एग्जाम में आया, पोल 6 मीटर हाई।
और इसको स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करने का तरीका, उसके लिए क्यूआर कोड यहाँ पे दिया हुआ है, आप स्कैन करके इसको स्टेप बाय स्टेप समझ लेना। और अगर इसका वीडियो सॉल्यूशन देखना है तो ये उसका क्यूआर कोड भी यहाँ पे दे दिया है।
Student, this is the end of today's session. While we plan for next class, you go out with your friends, chill out and have fun. Bye bye.